जय हिंद दोस्तों, तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल defence_bharti पे। तो आज हम मैथ के पंद्रह क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है फॉर जीडी, ट्रेडमैन और टेक्निकल सभी के लिए। तो ये जो क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि आपके लिए, जो आपके लिए आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही सहायक हो, हो सकते हैं। और इस तरह का जो बेहतरीन जो कंटेंट है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आपको मिलता ही रहेगा। तो प्यार और दुलार बनाए रखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। तो ये जो हमारा पहला क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे देख रहे हैं वो है टू, फिर माइनस, फिर ब्रैकेट में है टू, ठीक है। तो यहाँ पे मैं पेन का कलर थोड़ा चेंज कर ले रहा हूँ ताकि आप लोगों को बेहतरीन तरीके से दिख सके। हम्म, ठीक है दोस्तों। तो पहला जो क्वेश्चन है कि टू और फिर माइनस और फिर ब्रैकेट में है टू। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि जो ब्रैकेट के अंदर रखा है टू, वहाँ पे अगर कुछ नहीं है तो क्या है, प्लस है, ठीक है, ये हम लोग मानते हैं। तो रूल तो आप सभी जानते हैं कि माइनस का कुछ भी प्लस के साथ कहीं भी अगर बॉन्डिंग बनता है तो उसके हम लोग को फलस्वरूप क्या मिलता है, माइनस ही मिलता है। तो बस उसके बाद तो क्वेश्चन पूरा ईजी हो गया। तो हमारा ये इस समीकरण से बाहर निकल के क्या बनेगा, टू और माइनस का टू। तो टू माइनस टू क्या होता है, सभी कोई जानते हैं कि जीरो होता है। तो जीरो किस ऑप्शन में दे रखा है, तो ये पहला ऑप्शन में दे रखा है। तो इस तरह से हमारा ये जो पहला क्वेश्चन है वो क्या हुआ, फिनिश हुआ। तो अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या बोलता है। देखिए दोस्तों, तो अगला जो क्वेश्चन है दो नंबर, वो क्या दे रखा है कि एक त्रिभुज के दो कोण, ठीक है। तो सबसे पहले चलिए हम एक त्रिभुज यहाँ पर बना लेते हैं आप सभी के लिए, ताकि आप सभी को एक अच्छा समझ में आए। देखिए मान लीजिए हमारा एक त्रिभुज हो गया है, ठीक है। तो इस त्रिभुज का हम नाम रख देते हैं, देखिए बिना नाम का तो कोई चीज़ होगा नहीं ना। चलिए, तो ये जो है दो कोण, इसमें से जो एक कोण दे रखा है वो दे रखा है तीस डिग्री। कितना दिया हुआ है, तीस डिग्री। और देखिए दोस्तों, मैं बना रहा हूँ उससे पहले आप खुद ट्राई कीजिए कि हम बनाने पा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो उससे आप और अच्छा सीखेगा। और दूसरा क्या दिया हुआ है, एक सौ पाँच डिग्री। तो हम लोग सभी जानते हैं, क्या जानते हैं कि जो त्रिभुज का जो तीनों कोणों का योग होता है वो क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। ये सब क्वेश्चन कुछ नहीं है दोस्तों, बस बशर्ते ज़रूरत है कि आपको प्रैक्टिस, ठीक है। तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। और हमारे पास तो दो कोण दे रखा है और इसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है दोस्तों। तो क्या होता है, देखिए क्या होगा यहाँ पे हम लोग का तीस प्लस एक सौ पाँच। चलिए मैं थोड़ा सा इसको रफ कर देता हूँ ताकि आप सभी को और अच्छा से समझ में आए, ठीक है।
ठीक है, तो वो तो आप लोग समझ ही गए होंगे। तो यहाँ पे समीकरण हमारा क्या बना, समीकरण बना तीस एक सौ पाँच डिग्री, और ये हमारा एक्स था, और इधर एक सौ अस्सी, ठीक है। तो तीस और एक सौ पाँच कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस, ठीक है, एक सौ पैंतीस इक्वल टू में एक सौ अस्सी है, ठीक है। तो अब क्या हो गया, जो हमारा नेक्स्ट क्या हो जाएगा, जो क्या था उधर 135 था, तो 135 इधर आ जाएगा, 180 और माइनस 135, तो ये घटा के कितना आएगा बोलिए आप सभी, कितना आएगा 45, ठीक है। तो इस तरह से जब हम ये सब क्वेश्चन सॉल्व करा दे रहे हैं दोस्तों, तो इससे पहले आप लोग भी ट्राई कीजिए, क्योंकि ये सब क्वेश्चन हार्ड नहीं है, ठीक है। बस आप लोग को ज़रूरत है तो बस प्रैक्टिस का, अगर कहीं नहीं समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। अब देखिए जो अगला जो है वो भिन्न का क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये भिन्न का क्वेश्चन कहता क्या है, पहले आइए हम वो समझते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है देखिए इसमें क्या बोल रहा कि 45 का क्या क्या बोल रहा, और का का मतलब क्या होता है, का का मतलब क्या होता है, गुना, क्या होता है, गुना। तो 45 का सात बटा नौ कितना होगा, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि ऊपर वाला क्या बोलते हैं अंश, और नीचे वाला क्या बोलते हैं हर। आप मेरे साथ रिपीट करेंगे, ठीक है। तो नीचे में नौ है और ये जो हर है, इस ये हर जो है वही मेन होता है, ठीक है। तो ये क्या बोल रहा है कि 45 को नौ बराबर भाग में बांटिए और उसका सातवां भाग क्या होगा, ठीक है। तो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, क्या करना है कि 45 का सात बटा नौ है तो 45 गुना सात बटा नौ। अब ये देखिए ये जो नौ है ये पैंतालीस को काट देगा, कितने बार में काटेगा, पाँच बार में, ठीक है। अब ये क्या हुआ, पाँच गुना सात, तो पाँच गुना सात क्या बन गया मेरा पैंतीस, यानी नौ का जो सातवां भाग, जो पैंतालीस जो अगर नौ बराबर भागों में बांटेंगे तो उसका सातवां भाग क्या निकल के आएगा, पैंतीस निकल गया। पैंतीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में। अगर समझ में आ रहा है तो कमेंट जरूर करेंगे, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, थोड़ा सा ये क्या है, कैलकुलेटिव है, तो इससे डरना नहीं है, ठीक है। तो देखिए क्या करना है इसमें, ये देख रहे हैं हम लोग ब्रैकेट में दे रखा है, और इधर ये देख रहे हैं बटा में है, और इधर देख रहे हैं कि ये वाला समीकरण हमको सॉल्व करना है। इसका मतलब क्या कि यहाँ पे हम लोग को जेड का मान निकाल के इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आइए सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या आता है आंसर, ठीक है। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो माइनस थ्री है वो माइनस थ्री है, तो जो माइनस थ्री है वो उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे इसका हम एलसीएम ले लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा हट गया, कोई बात नहीं, अगेन लिख देता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं है तो क्या होगा, नीचे एक होगा। अब ये पाँच आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। देखिए क्या है, माइनस और क्या है, प्लस है, तो माइनस प्लस माइनस, तो इधर क्या आ जाएगा, आठ बटे पाँच, और इधर जीरो पॉइंट फोर जेड तो था ही। अब ये क्या हो जाएगा, ये इधर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आते हैं अगला ये चौथा नंबर क्वेश्चन पे, तो स्टार्ट करते हैं इसको। तो जैसा कि हम लोगों ने देख रखा है,
जेड कहाँ गया?
ठीक है, और यहाँ पे जेड था, ठीक है, ये पाँच इधर आ गया, ये माइनस सात है, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, पंद्रह, इधर फोर जेड का फोर जेड ही हो गया। ठीक है, इतना दूर आप सभी लोगों ने देख लिया। आगे ये है, इधर आठ बटा पाँच है। ठीक है, देख लिया आप लोगों ने। अब चलो मैं इसे फिर से रफ कर देता हूँ और आगे दिखाता हूँ आप सभी को। ठीक है, तो हमारा समीकरण क्या बना था, जीरो पॉइंट फोर जेड और उधर उधर आठ बटे और पाँच। ठीक है, देखो तो अब यहाँ पे क्या है, गुना में है, तो इधर आ जाएगा तो नीचे क्या चल जाएगा, भागा में चल जाएगा, तो ये जीरो पॉइंट फोर क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा। अब यहाँ से पॉइंट हटेगा तो यहाँ दस आ गया। अब क्या हो गया, चार दूनी आठ और पाँच दूनी दस, तो जेड का मान कितना निकल के आ गया, फोर, यानी जेड का मान फोर आ गया। अब इसी फोर को हम लोग को ले जाके यहाँ पे रखना है और मान निकाल देना है। ठीक है, तो आप चलिए सभी बनाते हैं, कोशिश करते हैं, और आप लोग मेरे से पहले बनाइए और अपना आंसर चेक कीजिएगा कि क्या आंसर मेरा सही आ रहा है कि गलत आ रहा है। ठीक है, तो जेड का मान हम लोगों ने कितना निकाला था, फोर। अब इसी फोर को हम इस समीकरण में रख देते हैं, तो फोर वन पॉइंट फोर गुना फोर और इधर प्लस नौ। तो देखिए यहाँ पे पॉइंट है, ये गुना हो तो पंद्रह चौके साठ, लेकिन एक पॉइंट है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिर्फ छः ही आएगा, और इधर नौ और चार गुना पंद्रह। ठीक है, तो पंद्रह चौके कितना हो गया, साठ।
क्या हो रहा है भाई? इतना मेहनत कर रहा
तो यहाँ पे क्या है, पंद्रह चौके तो साठ आ गया। तो अब ये जो साठ आया है, तो अब हम लोग देखेंगे कि क्या साठ किसी ऑप्शन में है कि नहीं है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि किसी ऑप्शन में तो है नहीं, तो किसी ऑप्शन में नहीं इतना सोच क्यों रहे भाई लोग, सीधा डी मारिए और आगे निकलिए, क्वेश्चन बहुत है, समझे। चलिए ठीक है, ठीक है दोस्तों, तो अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, ठीक है, तो देखिए जो पांचवा क्वेश्चन है वो हमारा क्षेत्रमिति का क्वेश्चन है। ठीक है, तो आप लोग तो जानते हैं जो क्षेत्रमिति का जो क्वेश्चन रहता है वो फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, फार्मूला याद है तो आराम से बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। हाँ
एक क्या क्वेश्चन भैया?
अरे सर।
ठीक है, तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको। हाँ, तो सॉल्व करते हैं। तो क्या लिखा है देखिए ध्यान से समझेंगे। 300 मीटर की लंबाई और 200 मीटर चौड़ाई के एक खेल के मैदान का क्षेत्रफल कितना होगा। तो क्वेश्चन कुछ नहीं है, लंबाई चौड़ाई दे दिया तो इसका मतलब क्या है, एक आयत है, तो आयत है, इधर लंबाई चौड़ाई दे दिया, ठीक है। तो अब क्या करना है, देख लेना है कि लंबाई चौड़ाई क्या दिया हुआ है और बस वो दोनों को आपस में इंटू करके हम लोग इसको कर देंगे, ठीक है। तो जैसे कि मैंने तो बता दिया है, अब आप सभी करेंगे और अपना आंसर चेक करेंगे, ठीक है। तो क्या होता है आयत का क्षेत्रफल, सभी को पता है कि एल इंटू बी होता है। तो इधर क्या दिया है 300 और इधर क्या दिया है 200, तो तीन गुना दो कितना हो गया छः, तो छः है और दो जीरो इधर का दो जीरो इधर का, तो कितना हो गया टोटल चार जीरो, तो चार जीरो किधर है इधर, ठीक है। तो इस तरह से पाँच नंबर भी क्वेश्चन खत्म। अगला क्वेश्चन आते हैं छः नंबर क्वेश्चन। तो जो छः नंबर क्वेश्चन है पढ़ेंगे कि क्या दिया हुआ छः नंबर क्वेश्चन कि यदि आठ पुरुष एक कार्य को पंद्रह दिन में कर सकते हैं तो बीस पुरुष वह कार्य को कितने दिन में करेंगे। तो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसमें एक फॉर्मूला होता है, तो उस फॉर्मूला को हम लोग बोलते हैं एम डी एच और नीचे हो जाता है वर्क, और इधर भी बराबर एम डी एच और नीचे क्या हो जाएगा वर्क, ठीक है। इधर एम वन होता है, एम वन, इधर एम वन डी वन, इधर भी वन और इधर टू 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 और इधर भी टू होता है, ठीक है। तो इस तरह से करेंगे हम। हाँ, तो चलिए वैसे ही बनाते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है। चलिए तो अब हम लोग बनाते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए क्या लिखा है, क्या लिखा है कि आठ पुरुष कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में, ठीक है। और कभी भी वर्क को नीचे रखेंगे तो वह वन नीचे, तो वही क्या बोल रहा है कि बीस पुरुष गुना इधर हो जाएगा एक्स, ठीक है, कितना दिन में करेगा। चलिए तो ये क्या हो जाएगा, बीस आ जाएगा नीचे, ठीक है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे इसको साफ कर लेता हूँ ताकि आप सभी को दिखे अच्छा से। चलिए आप सभी भी बनाइए अपने कॉपी बुक में, ठीक है। तो, तो क्या था, आठ पुरुष मतलब पंद्रह, एक हो गया इधर, इधर बीस, इधर एक्स, इधर वन है, ठीक है। तब तो ये बीस आ जाएगा नीचे, पंद्रह बीस, तो क्या हो जाएगा देखो पाँच चौके बीस, पाँच तिया पंद्रह और चार, चार दूनी आठ, तो ये हो गया। तो इस तरह से हो गया तीन दूनी छः। देखिए आराम से बनाएंगे सब क्वेश्चन को। देखिए ऑप्शन कितना क्लोज दे रखा है, तो छः आया आंसर, लेकिन देख रहे हैं छः तो किसी ऑप्शन में दिया ही नहीं है, तो ऑप्शन डी मानना है टिक और बस आगे निकल जाना है, ठीक है। तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन में आते हैं। तो क्या लिखा है कि 4.21 का आंशिक मान क्या है। तो 4.2 का आंशिक मान क्या है, कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, देखिए क्या लिखा है कि 4.2 का आंशिक मान क्या है। तो इस टाइप के क्वेश्चन में कुछ नहीं करना होता है, बस इस पॉइंट को हटाया और नीचे पीछे देख लीजिए कितना ठो संख्या है, उतना नीचे जीरो एक बैठा के लगा दीजिए। ये ऑप्शन किसमें दिख रहा है, वन में। तो सात नंबर भी क्वेश्चन खत्म। देखिए किस तरह से इजी इजी क्वेश्चन है, ठीक है, तो आपको गलती नहीं करना है हर बड़ी में। अगला क्या लिखा है देखिए, फिर भिन्न का क्वेश्चन आ गया। कि भिन्न का क्वेश्चन क्या है कि वन बटा वन बाई टू और वन बाई फोर का क्या, इसको सॉल्व करेंगे तो भिन्न में क्या आएगा। तो सीधी सी बात है, करना क्या है, इसमें दो और चार का लसा ले लेना है। तो दो और चार का लसा कितना आएगा, दो ही आएगा। और इधर क्या हो जाएगा, जब इसको डिवाइड करेंगे तो दो और इधर प्लस एक, तो ये क्या आ जाएगा हम लोग का थ्री बाई फोर। तो थ्री बाई फोर किस ऑप्शन में दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर वन में, ठीक है। तो इस तरह से ये भी क्वेश्चन हम लोग का सॉल्व हो गया। आते हैं अब नौ नंबर क्वेश्चन में। तो देखिए क्या बोला है कि zero point zero zero three six का वर्गमूल क्या होगा, ठीक है, यानी कि ये किसका वर्गमूल है। तो क्वेश्चन को लिखते हैं, तो क्या लिखा हुआ देखिए, अब यहाँ पे जो पॉइंट दिया उसको देखिए घबराना नहीं है, पहले तो पॉइंट को भूल जाना है और करना क्या, देखिए इसको नहीं देखेंगे, ये चीज़ को नहीं देखेंगे और सिर्फ देखेंगे छत्तीस को देखेंगे। तो छत्तीस का वर्ग कितना होता है, किसका वर्ग है, तो वो छः का वर्ग है, ठीक है। और ये पेयर, ठीक है, और यहाँ पे कितना दिया दे रखा है, दो जीरो दे रखा है, उसके बाद एक पॉइंट है। इसका मतलब क्या होगा कि सिर्फ एक जीरो ही आएगा। यहाँ पे अगर आप इसको इस टाइप में लिखेंगे, इस टाइप में, तो एक मिनट देखिए बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए जब हम इसको इस तरह से लिखेंगे, ठीक है, तो इसको लिखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे पॉइंट है, तो ये दो जीरो में से एक जीरो ही बाहर निकलेगा और इधर से छत्तीस में से क्या निकलेगा, सिर्फ छः बाहर निकलेगा। तो ये क्या हुआ, zero point zero zero six हुआ और एक पॉइंट था यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होगा, पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। तो और इसके बाद में एक जीरो जाए तो क्या आंसर बनेगा हमारा, जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। तो जीरो पॉइंट जीरो सिक्स किस ऑप्शन में है, ए नंबर ऑप्शन में है, ठीक है। तो ज़्यादातर ए नंबर वाला ही ऑप्शन हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आगे बढ़ते हैं दस नंबर, फिर आ गया देखिए क्षेत्रमिति का क्वेश्चन। तो उसमें हम लोग क्या देखिए, इसमें क्या लिखा है, एक वर्ग की परिमिति हज़ार सेंटीमीटर है। इधर हम एक छोटा सा वर्ग बना दे रहे हैं, ठीक है। तो वर्ग की परिमिति हज़ार सेंटीमीटर, तो वर्ग की भुजाएं कितनी होंगी। तो वर्ग का परिमिति का फॉर्मूला क्या होता है, वो तो हम सभी जानते हैं कि चार गुने भुजा, ठीक है, तो परिमिति कितना दे रखा है, हज़ार, ठीक है, और ये चार क्या हो जाएगा, नीचे चला जाएगा, और ये हमारा भुजा, तो भुजा इस तरह वैसे ही। अभी क्या आ जाएगा, इसको काट देगा तो चार इसको काटेगा तो क्या आएगा, यहाँ पे पच्चीस चौके सौ तो दिख ही रहा है, और ये जीरो का जीरो, तो क्या निकला हमारा आंसर, ढाई सौ। ढाई सौ किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है कि तीन, अच्छा अच्छा तीन पूर्णांक एक बटा चार, तीन पूर्णांक एक बटा चार में कितने घंटे, सॉरी कितने मिनट होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग कि ये जो तीन घंटा दे रखा है ना, इसको पहले हम लोग मिनट में चेंज कर लेंगे। तो एक घंटा में साठ मिनट हो गया, तो साठ को फिर तीन से कर देंगे तो साठ तिया एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी तो ये सिर्फ तीन घंटा हुआ, और ये बचा है जो एक बटा चार, तो एक बटा चार के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे कि एक बटा चार और एक घंटा में कितने मिनट होते हैं, साठ। तो अब ये हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे साठ, अब चार का अब इसको काटेंगे तो पंद्रह बार में इसको काट देगा तो पंद्रह कम पंद्रह हो गया, तो यहाँ पे क्या आ गया एक सौ अस्सी और प्लस पंद्रह, तो एक सौ अस्सी और प्लस पंद्रह कितना हो गया एक सौ पंचानवे, तो ये कितना मिनट हो गया एक सौ पंचानवे मिनट, और एक सौ पंचानवे मिनट किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अब हम। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो जो हमारा ये जो क्वेश्चन है क्या बोल रखा है, देखो ये इसमें कि चार, दस, पच्चीस, पैंतीस और x का औसत पच्चीस है, तो x का मान क्या है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो है वो एवरेज का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले इसमें हम गिन लेंगे कि टोटल कितना हम लोगों को नंबर दे रखा है। तो एक ये हो गया, ये दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, इस टाइप के क्वेश्चन में इस तरह करते हैं। तो ये क्या हो गया, नंबरों का नंबर कितना है टोटल, टोटल छः नंबर है। तो इसको क्या करेंगे, पच्चीस गुना छः, अब ये आ गया हमारा पच्चीस पच्चीस छः डेढ़ सौ। तो ये जो है ये आया हमारा सम ऑफ नंबर, क्या आया, सम ऑफ नंबर, ठीक है। तो अभी हम लोग सम ऑफ नंबर तो निकाल लिए, ठीक है। अब हम लोग इसको आगे देखते हैं क्या होगा। तो आ गया ना सम ऑफ नंबर, तो इस सम ऑफ नंबर को हम लोग रखेंगे, ठीक है। तो सम ऑफ नंबर को हम लोग रखें यहाँ पे। अब यहाँ पे जितना भी दिया हुआ है सबको हम लोग क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो देखिए चालीस और दस कितना हो गया पचास, पचास और बीस कितना हो गया सत्तर, सत्तर और पच्चीस कितना हो गया पंचानवे, और आपका पंचानवे और पैंतीस, तो पाँच पाँच दस नौ तीन बारह और एक तेरह, तो ये कितना हो गया एक सौ पंचानवे था ना उधर, ठीक है पंचानवे, और इधर हम्म पंचानवे था और इधर पैंतीस, ठीक तो था। तो पाँच पाँच दस नौ तीन बारह और एक तीन, यानी कि एक सौ तीस हो गया आपका, ठीक है। अब एक सौ तीस हो गया है तो बस अब बन तो गया क्वेश्चन, इतना ही तो क्वेश्चन था और कुछ नहीं था क्वेश्चन में।
देखिए अब एक सौ तीस आ गया उन लोगों का योग और प्लस ये कितना हो गया एक्स, ठीक है। तो <coughs> अब यहाँ पे जब x को हम इसमें से माइनस करेंगे एक सौ तीस को तो कितना आ गया, ये बीस आ गया। तो अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि हम लोग का आंसर कितना आया बीस, लेकिन ऑप्शन में तो बीस दिया ही नहीं हुआ है। तो अब क्या करेंगे, तो हो सकता है यहाँ पे कुछ एरर हो ऑप्शन में, लेकिन आंसर बीस ही होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब ये आ गया थोड़ा बोर्ड मार्क्स, ठीक है, कोई बात नहीं है। चलिए तो क्या लिखा है देखिए, इक्यासी गुना इक्यासी फिर अड़सठ गुना अड़सठ फिर minus two into eighty one into sixty eight, ठीक है। तो देखिए अगर इसको हम लोग को ध्यान में देखने का पता चल रहा है कि ये क्या है, ये है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये माइनस बी का होल स्क्वायर, ये प्लस बी का नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ए की जगह में क्या रखेंगे, इक्यासी रख दिए हैं और बी की जगह में क्या रख दिए हैं, अड़सठ रख दिए हैं। अब क्या है, इसका स्क्वायर है बस। अब देखिए क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है, ठीक है, इतना बड़ा इसको सोल्यूशन नहीं करना है, देखना है, ध्यान लगाना थोड़ा। अब देखिए क्या है यहाँ पे, इक्यासी है और अड़सठ है, तो इक्यासी और में से अड़सठ घटाएंगे तो कितना होगा, देखिए ये हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से आठ गया तीन और सात में से छः गया तो एक, तो क्या आया तेरह। और अभी स्क्वायर का स्क्वायर बना ही हुआ है, तो तेरह का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो वन सिक्सटी नाइन कौन सा ऑप्शन में, पहला नंबर ऑप्शन में, ठीक है। चलिए अब अगले आगे बढ़ते हैं। देखिए तो अब ये तो मुंह से बनने वाला क्वेश्चन है, इसमें तो कुछ करना नहीं है, ठीक है। क्या लिखा है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल यानी होता क्या है, ठीक है। तो हम लोग सभी जानते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, क्या होता है, भुजा स्क्वायर। भुजा स्क्वायर करने का मतलब क्या है कि भुजा इंटू भुजा, ठीक है। तो भुजा इंटू भुजा किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में, ठीक है। तो इस तरह से आज हम लोग का जो पहला वीडियो था पंद्रह क्वेश्चन का वो ख़त्म होता है, ठीक है। अगर अच्छा लगे तो इसी तरह से प्यार बनाए रखें और अपनी राय कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।